हेलो दोस्तों, नमस्ते। दोस्तों, आज हम लोग एक ऐसे इशू पे बात करने वाले हैं जो हर एक इंसान को इंडिया में जो भी रह रहा है उसको जानना ज़रूरी है, क्योंकि सच्चाई से वो वाकिफ नहीं हो पाता है। हम लोग दोस्तों आज बात करेंगे कि जो लगातार कुछ दिनों से आप देख रहे हैं कि डीजल एंड पेट्रोल के जो प्राइसेस बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। एंड इवन हमारे इंडिया के जो बड़े बड़े मिनिस्टर्स, इवन प्राइम मिनिस्टर ने भी यही बोल दिया है कि जो डीजल एंड पेट्रोल की कीमत में बहुत तेज़ी से जो प्राइस में बढ़ोतरी हो रही है वो इनकी गलती नहीं है, ये पिछले गवर्नमेंट की गलती है, क्योंकि उन्होंने ऐसा बना कर रखा हुआ है। तो देखिए दोस्तों, बात यह है कि डीजल एंड पेट्रोल के जो प्राइसेस बढ़ते हैं, कैसे बढ़ते हैं, क्यों बढ़ते हैं, कारण क्या है, क्या सही में जो बताया जाता है वो सही है, बहुत सारे कारण हैं जो कि आम आदमी को पता ही नहीं होता है, आपको भी नहीं पता है। ट्रस्ट मी, आप ये नहीं समझ पाते हैं कि क्यों ऐसा हो रहा है, पूरा गेम क्या है ये आपको नहीं पता है। तो आज मैंने बहुत रिसर्च किया, इवन कुछ दिनों से मैं रिसर्च कर रहा हूँ और एक तरीका ढूंढ रहा था कि किस वे में मैं आपको प्रॉपर तरीके से समझा सकूँ, और वही आज मैं करने वाला हूँ। आज मैं आपको बताऊँगा पूरा का पूरा आपका सर्कल कैसे काम करता है, पूरा गेम कैसे काम करता है ये डीजल एंड पेट्रोल के प्राइसेस का। आखिर इतने महंगे होने के पीछे कारण क्या, इवन क्या कारण है कि जिस समय कोरोना पेंडेमिक चल रहा था, जिस समय उस समय एक ऐसा सिचुएशन था कि क्रूड ऑयल की प्राइसेस इंटरनेशनल मार्केट में पानी से भी कम रुपए में बिक रही थी जहाँ पे थी ये, लेकिन उसके बावजूद भी इंडिया में उतना का उतना ही नहीं बल्कि उससे ज़्यादा ही रहा। क्या कारण थे? बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसमें हम लोग आज बात करने की कोशिश करेंगे। लेकिन चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज हम लोग इस पर बात करना। लेकिन बात करने से पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि आपको इसके बारे में तीन चीज़ें पहले पता होना चाहिए। एक तो सेल टैक्स क्या होता है, दूसरी बात कि एक्साइज ड्यूटी क्या होती है, एंड तीसरी बात कि ब्रेंट क्रूड क्या होता है। ब्रेंट क्रूड को आप सिंपल भाषा में समझ सकते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं क्रूड ऑयल। ये यूरोप में सबसे ज़्यादा इसका इस्तेमाल किया जाता है, ब्रेंट क्रूड। एक्साइज ड्यूटी क्या होता है दोस्तों? Excise duty and custom duty दो प्रकार की ड्यूटी है। कस्टम ड्यूटी का मतलब होता है कि अगर बाहर से यानी कि विदेश से कोई भी सामान इंडिया में इंपोर्ट करके आता है तो उस पर लगाया जाता है ये। और एक्साइज ड्यूटी का मतलब होता है कि इंडिया के अंदर में जितनी भी प्रोडक्शन हो रही है, जितनी भी प्रोडक्शन यूनिट, जितने भी यूनिट्स बनते हैं, उन पर टैक्स देना पड़ता है गवर्नमेंट को, that is the excise duty. Sale tax क्या है दोस्तों? जब कोई भी चीज़ बिकती है किसी भी जगह पे, उस पर जो टैक्स लगता है उसको बोलते हैं sale tax. VAT, value added tax जो होता है वो एक प्रकार का सेल टैक्स ही होता है। ये तीन चीज़ आप दिमाग में रखिएगा क्योंकि आगे इसकी बहुत बड़ी जरूरत पड़ने वाली है। अब हम लोग चलते हैं, समझते हैं कि आखिर ये मैटर क्या हो रहा है, क्यों इतने तेज़ी से पेट्रोल एंड डीजल के प्राइसेस में बढ़ोतरी हो रही है और ये कैसे काम करते हैं, पूरा पूरा सरगर्म समझते हैं। तो सबसे पहले ये समझ लीजिए कि जो हमारे इंडिया में ऑयल आती है ना, पेट्रोलियम, जिसे हम लोग डीजल पेट्रोल बनाते हैं यहाँ पे रिफाइन करके, एक्चुअली वो हमारे यहाँ होता नहीं है। होने का मतलब ये है कि होता है लेकिन बहुत कम होता है। मोर देन एटी परसेंट हम लोग अपने नीड्स की जो प्रोडक्शन हम करते हैं वो एक्चुअली पेट्रोलियम का जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं वो अपने समझ लीजिए हम लोग बाहर से मंगाते हैं, हम लोग इंपोर्ट करके मंगाते हैं। हमारे इंडिया में मोर देन एटी परसेंट जो होता है इंपोर्ट होती है, इंपोर्ट से ही हम लोग यहाँ पे यूटिलाइज कर पाते हैं। और जब चीज़ें बाहर से मंगाएंगे तो जिस प्रकार के रेट बाहर में रहेगा उसी प्रकार के हमारे इंडिया में भी होना चाहिए, लेकिन ऐसा सिचुएशन नहीं होता है। तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे ये काम करता है। तो ये आप तो समझ जाइए। अब चलिए हम बात करते हैं, अब सिनेरियो इंडिया के बारे में हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। अभी सोमवार या मंगलवार यानी मंडे ट्यूसडे की बात है कि दिल्ली में जो पेट्रोल था वो नवासी मतलब एट्टी नाइन रुपीज़ पर लीटर हो गया था, और ये मुंबई में एटी सिक्स रुपीज़ था लगभग, ऐसे ही मुंबई में था। लेकिन अभी मैं रिसेंट कल या परसों का डेटा बता रहा हूँ, जब प्राइम मिनिस्टर ने हंड्रेड रुपीज़ टच करने के बाद में अपना ओपिनियन दिया था कि ये गवर्नमेंट की गलती नहीं बल्कि पिछले गवर्नमेंट यानी कि कांग्रेस गवर्नमेंट की गलती है, उस समय राजस्थान में हंड्रेड रुपीज़ लीटर पेट्रोल बिक रहा था दोस्तों, हंड्रेड रुपीज़ पर लीटर पेट्रोल। तो समझ लीजिए कि सौ रुपये लीटर पेट्रोल बिक रहा है। अब कहानी ये है, गवर्नमेंट का क्या मानना है देखिए यहाँ पे।
गवर्नमेंट क्या बोल रही है? गवर्नमेंट पेट्रोल एंड डीजल के प्राइसेस बढ़ने के पीछे गवर्नमेंट का मानना यह है कि जो क्रूड ऑयल प्राइस है वो 50 परसेंट ज़्यादा 50 परसेंट से ज़्यादा तेज़ी से बढ़ोतरी हुई है और कहाँ तक पहुँच गई है? 63.3 पर बैरल डॉलर पर बैरल डॉलर पहुँच गई है अक्टूबर से अभी तक देखा जाए तो। मतलब अक्टूबर से यानी कि 2020 यानी कि अक्टूबर 2020 से अगर अभी का देखा जाए तो मतलब मोर देन 50 परसेंट जो क्रूड ऑयल की प्राइसेस है वो बढ़ चुकी है। और यही बढ़ने के कारण है कि इंडिया में हमारा क्या हो रहा है, रिटेल में जो प्राइसेस हम देख रहे हैं सौ रुपये और नब्बे रुपये के जो आसपास पहुँच रहा है वो उसी के कारण पहुँचा हुआ है, क्योंकि क्रूड ऑयल में बहुत तेज़ी से बढ़ोतरी हुई है। चलिए मान लेते हैं हुई है, लेकिन ये दोस्तों बिल्कुल पूरा सही नहीं है। एक मतलब थोड़ा सा सच हो सकता है, लेकिन 90 परसेंट ये सच नहीं है। 90 परसेंट कुछ और कॉजेज हैं, और कौन सा कॉजेज है आप समझिए। अब देखिए सिनेरियो में बता दो कैसे ये सही नहीं है, पूरा आप समझिएगा। इंडियन कंज्यूमर यानी कि हम और आप जैसे लोग हैं वो पहले से ही ज़्यादा पे कर रहे हैं, समझ लीजिए डीजल पेट्रोल की प्राइसेस। एक बार समझ लीजिए कैसे पे कर रहे हैं, अब आप समझिएगा कैसे पे कर रहे हैं। और जो अदर कंट्री जैसे चाइना हो गया, रसिया हो गया, ब्राज़ील हो गया, यूएसए हो गया, वहाँ पे क्या सिचुएशन है कि वो लोग अभी जिस प्रकार से कोरोना काल शुरू होने से पहले कि कोविड नाइन्टीन का जो पेंडेमिक था उसे शुरू होने से पहले जो उनके पास में डीजल और पेट्रोल की प्राइसेस थी, बस अभी वहाँ पे ही पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब अभी वहाँ पे उतनी प्राइस हुई भी नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ क्या है भैया, हमारे यहाँ तो उससे भी ज़्यादा प्राइसेस अभी है, समझ लीजिए। मतलब कोविड नाइन्टीन के समय में जब प्राइसेस क्रैश हुआ था उस समय से भी ज़्यादा अभी हमें प्राइस पे करने पड़ रहे हैं, मतलब 2020 के मुकाबले अभी हमें ज़्यादा पे करना पड़ रहा है। तो देखिए दोनों में कितना डिफरेंस है। इसीलिए बोलते हैं कि जो भिखार होता है ना वो भिखारी रहता है, कभी सुधरेगा नहीं वो। तो हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि ऐसा सिचुएशन हो क्यों रहा है। यहाँ पे देखिए मैंने क्लियरली लिखा हुआ है कि Indian consumers are already paying much higher than what they were paying last January. जो पिछले जनवरी में लोग पे कर रहे थे उससे ज़्यादा तो अभी पे कर रहे हैं, जब उस समय क्रूड ऑयल के प्राइसेस क्रैश हो रही थी। हम लोग समझने की कोशिश करते कहानी क्या है। अब देखिए दोस्तों, बात यह है कि जो रिटेल में पेट्रोल एंड डीजल की प्राइसेस होती है इंडिया में वो डीकंट्रोल्ड होता है। डीकंट्रोल्ड का मतलब आप समझ लीजिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे इंडिया में रिटेल मानी कि जो आप पेट्रोल पंप पर डीजल एंड पेट्रोल लेने जाते हैं वो थियोरेटिकली डीकंट्रोल्ड होता है। डीकंट्रोल्ड का मतलब ये हुआ कि उनका जो कनेक्शन होता है वो क्रूड ऑयल प्राइसेस होता है। मतलब ये बोलने का मतलब यहाँ पे ये है कि अगर क्रूड ऑयल की प्राइसेस इंटरनेशनल मार्केट में गिरती है, जहाँ से हम लोग लाते हैं, तो इंडिया में भी उसकी प्राइस गिरनी चाहिए, हमारे यहाँ जो पेट्रोल मिलता है। और जब वहाँ पे पेट्रोल की, वहाँ पे यानी कि जब क्रूड ऑयल की प्राइसेस बढ़ती है तो उसी अकॉर्डिंग इंडिया में भी हमारा जो पेट्रोल मिलता है और डीजल की बिक्री होती है उस पर भी प्राइसेस बढ़नी चाहिए। लेकिन दोस्तों ऐसा होता नहीं है। क्यों नहीं होता है? देखिए होता क्या है, जो डीकंट्रोल्ड है, जैसे कि मैंने आपको बताया डीकंट्रोल्ड का मतलब क्या होता है कि जैसे वहाँ पे घटेगा यहाँ भी घटेगा, वहाँ बढ़ेगा यहाँ भी बढ़ेगा। लेकिन ये होता नहीं है क्योंकि ये वन वे ट्रैफिक है। वन वे ट्रैफिक का मतलब क्या हुआ कि भैया ऐसा है जब वहाँ पे बढ़ेगा तो हमारे यहाँ बढ़ जाएगा। मतलब जब इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल की कीमत बढ़ेगी तो हम लोग अपने यहाँ प्राइसेस में यानी कि पेट्रोल डीजल के प्राइसेस में बढ़ोतरी कर देंगे और बोलेंगे कि भैया वहाँ पर महँगा है इसलिए हम भी महँगा कर रहे हैं। लेकिन भैया उस केस में यह काम नहीं करता है सरकार के अकॉर्डिंग कि जब वहाँ पर घटेगा तो हम अपने यहाँ घटा देंगे। मतलब अगर वहाँ पर दस रुपये, दस, दस डॉलर पर बैरल हो गया वहाँ पर क्रूड ऑयल, तो हमारे यहाँ भैया कम नहीं रहेगा, उतने के उतना ही रहेगा जैसे पहले बिक रहा था। यही होता है क्या वन वे ट्रैफिक, मतलब एक तरफ एक तरफा ही है, बढ़ेगा तो बढ़ेगा, घटेगा तो घटेगा नहीं, that is the one way traffic. तो अब इसका मतलब क्या हुआ, ऐसा क्यों हो सकता है बताइए।
सिचुएशन ऐसा होना चाहिए ना कि जब वहाँ पे भाई बढ़ रहा है तो हम लोग यहाँ बढ़ा तो रहे हैं, लेकिन वहाँ पे जब घट रहा है, यानी कि जब क्रूड ऑयल की कीमत इंटरनेशनल मार्केट में घटना है, घट रही है, जहाँ से हम लोग खरीद के लाते हैं क्रूड ऑयल, तो यहाँ भी घटना चाहिए। ऐसा क्यों नहीं होता है? मैं बताता हूँ क्यों नहीं होता। देखिए होता क्या है, जब वहाँ पे यानी कि जब इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल की प्राइसेस कम होती है तो सरकार अपने यहाँ क्या करता है, इनको लगता है कि यही एक मौका है जब हम ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू कमा सकते हैं। जैसे मान लीजिए, अब मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, मान लीजिए कि पहले एक ऐसा सिचुएशन है जब तीस रुपये, तीस डॉलर यानी कि एक बैरल का तीस डॉलर लग रहा है, मान लीजिए आप, आप वहाँ से क्रूड ऑयल मंगा रहे हैं तो एक बैरल का तीस डॉलर लग रहा है, लेकिन अब सिचुएशन ऐसा है कि एक बैरल का केवल आपको पंद्रह डॉलर लग रहा है। तो उस केस में सरकार क्या करेगा कि जो पंद्रह डॉलर कम लग रहा, लग रहा है उसी के मुकाबले उसी के हिसाब से इंडिया में और अलग से टैक्स लगा देगा और मेंटेन कर देगा उतना ही रुपया पहले जितना बिक रहा था पेट्रोल एंड डीजल की कीमत। समझ रहे कि नहीं समझ रहे हैं? मतलब टैक्स पहले भी था और उसके बराबर और उन्होंने टैक्स बढ़ा के और ज़्यादा उस पर लेवी कर दिया और उस पर ज़्यादा टैक्स लगा दिया और दिखा दिया कि भैया देखो अभी भी पेट्रोल की कीमत उतनी है जितनी पहले थी। हालांकि इस केस में तो कम होना चाहिए क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल की कीमत कम हो चुकी है, लेकिन नहीं, सरकार ऐसा ही करता है। सरकार क्या करता है, फ्रेश टैक्स एंड लेवी लगा देता है, दोबारा उस पर टैक्स लगा देता है और बोलता है कि यही रेट है। तो इसमें गलती किसकी है, सरकार की है या फिर क्रूड ऑयल कम है आ, उसकी है या फिर आपकी है? समझ ले सिचुएशन क्या है। मतलब जैसे ही कम होता है ये लोग दोबारा उस पर बहुत अलग से दूसरा टैक्स लगा देते हैं और वही प्राइस पे बेचने लगते हैं, पेट्रोल बेचने के लिए बोलते हैं, जिससे कि सरकार को ज़्यादा रेवेन्यू आती है। अल्टीमेटली बात वही है, कंज्यूमर को फोर्स करते हैं भाई अब तुम खरीदो इसी पे, लेना ही पड़ेगा तुमको इस पे, कभी इस पे तो हम लोग विद्रोह करते नहीं, लेकिन हाँ साला हिंदू मुस्लिम हो जाए ना तो देखिए विद्रोह ही विद्रोह है, रियल चीज़ पे तो हम लोग कभी बात नहीं करते हैं। सवाल तो ये है। अब सवाल ये है कि इसमें इन सब जो खेल ये लोग कर रहे हैं उसमें सबसे बड़ा गेमर कौन होता है और बड़ा बेनिफिशरी कौन होता है, मतलब जिसको सबसे ज़्यादा फायदा होता है वो कौन होता है? आप हैं, आपको तो मतलब चवन्नी भी फायदा नहीं होता, ये समझ लीजिए। सबसे बड़ा जो गेम होता है ना, सबसे बड़ा जो गेमर होता है जिसको सबसे ज़्यादा फायदा होता है वो होता है गवर्नमेंट। मैंने आपको बता दिया कैसे। वहाँ पर इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल की प्राइस कम होने के बाद भी वो लोग कम नहीं कर रहे, बल्कि टैक्स बढ़ा दे रहे हैं ताकि उनको ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू मिल जाए और लोगों को लगे कि भैया हमारे यहाँ तो पेट्रोल के डीजल को उतनी ही बिक रही जैसे पहले बिकता था। इसमें ना तो फ्यूल वाले जो आपका ये रिटेलिंग कंपनी जो पेट्रोल बेचते हैं उनको भी कोई फायदा नहीं होता है, क्योंकि सरकार ही उसको पहले से बढ़ा के बेच रही है, बोल रही है बेचने के लिए, और कंज्यूमर का तो खैर बर्बादी है। ये सिचुएशन है। अब हम लोग चलिए समझने की कोशिश करते हैं कि कोविड नाइन्टीन के समय में, यानी कि जो जनवरी फरवरी का महीना था, उस समय सिचुएशन क्या था, समझते हैं। मैं पूरा आपको एक डिटेल एनालिसिस दूंगा, पेशेंस के साथ देखिएगा वीडियो, देखिए क्या था। कोविड नाइन्टीन के समय में, यानी कि वहीं फरवरी मार्च के समय में, और आप जनवरी ले सकते हैं, जनवरी से ले लीजिए, जब क्रूड ऑयल के प्राइसेस इंटरनेशनल मार्केट में तेज़ी से गिर रहा था, उस समय भी हमारा जो इंडिया के, हमारे जो इंडिया में different companies oil making company जो हमारे यहाँ रिटेलर्स, ऑयल रिटेलर्स, जो स्टेट ऑयल रिटेलर्स हैं, उन्होंने बेरासी दिन तक अपने प्राइसेस को कम नहीं किया था, समझ लीजिए। उन्होंने रिटेल चेंज ही नहीं किया था, उन्होंने प्राइस को सेम ही रखा था, जबकि वहाँ पर बर्बाद हो रहा था क्रूड ऑयल, एकदम नीचे जा रहा था, फिर भी इन्होंने कोई चेंज नहीं किया।
अब इससे क्या हुआ, इससे ये हुआ कि जो आपकी पॉकेट है ना वो दोहरी, मतलब दोहरी वार समझ लीजिए कि आपके ऊपर में दोहरी वार हो रहा था। कैसे दोहरी वार हो रहा था, क्यों आपको डबल बर्डन फील कर रहा कर, करना पड़ रहा था, देखिए मैं बताता हूँ। पहली बात यह है कि जो क्रूड ऑयल की प्राइसेस इंटरनेशनल मार्केट में कम हो रही थी उसको आपका फायदा मिल नहीं रहा था, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग तो आपके यहाँ प्राइसेस पेट्रोल और डीजल के कम होने चाहिए थे ना, लेकिन हो नहीं रहा था एक्चुअली। तो पहला तो नुकसान ये हुआ। दूसरी बात यह कि जैसे ही सिचुएशन बाद में इंप्रूव हुआ उसके बाद में बहुत तेज़ी से क्या होने लगा, प्राइसेस बढ़ने लगे क्रूड ऑयल के वहाँ पे, और साथ ही साथ में जब वहाँ पे क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़ने लगे तो आपके पास भी महंगाई बढ़ने लगी। तो एक तो ना मिलने का फायदा और दूसरी महंगाई का बोझ, दोनों आपको क्या करे, दोनों आपको बर्डन इतना दे रही है कि प्राइसेस जो है वो हंड्रेड के क्रॉस होने वाली है। अब समझ गए होंगे कि किस प्रकार से आपको डबल बर्डन का फील हो रहा होगा। That is the meaning. अब हम बात करते हैं कि why are crude oil pricing rising now. अब हम लोग ये बात करते हैं कि जो पहले क्रूड ऑयल की प्राइस क्रैश कर गई थी, पानी से भी कम कीमत वहाँ पर डीजल petrol petrol वो क्रूड ऑयल बिक रहे थे, तो अब इतनी महंगी क्यों है? इसके पीछे कारण है। वन बाई वन समझने की कोशिश करते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। प्राइसेस जो था वो अप्रैल 2020 में पूरी तरीके से क्रैश कर चुका था क्रूड ऑयल की। ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि पेंडेमिक चल रहा था, कोविड नाइन्टीन का पेंडेमिक था, सब कुछ बंद था, इकोनॉमिक एक्टिविटी हो नहीं रहे थे, ट्रैवल तो ये ट्रैवल तो हो ही नहीं रहा था, कुछ चीज़ का यूनिट्स बंद थे, कंपनी काम नहीं कर रही थी। इसीलिए क्या था कि पेट्रोल एंड डीजल के प्राइसेस में बहुत तेज़ी से कमी आई थी और जैसे कि क्रूड ऑयल के प्राइसेस क्रैश हो चुकी थी। साथ ही साथ में वो साथ ही साथ में क्या बोलते हैं, ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस भी थे, बहुत सारे कारण थे। लेकिन अब क्या है कि कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन आ चुकी है, साथ ही साथ में जितने भी ट्रैवल के रिस्ट्रिक्शंस थे वो खत्म हो चुके हैं, फैक्ट्री काम करना शुरू कर दिया, इकोनॉमिक एक्टिविटी चालू हो चुकी है। इन सब चीज़ों ने क्या किया, इन सब चीज़ों ने पेट्रोलियम की खपत को बढ़ाना शुरू कर दिया और इन्हीं सब चीज़ों से क्या हुआ कि धीरे धीरे क्रूड ऑयल की जो प्राइसेस इंटरनेशनल मार्केट में बढ़ने लगी, क्योंकि इकोनॉमी का सिद्धांत है जब डिमांड बढ़ता है तो भैया सप्लाई कम होती है, अगर डिमांड बढ़ता है और सप्लाई कम होती है तो महंगाई बढ़ जाती है, धीरे धीरे उसके प्राइसेस बढ़ने लगती हैं। ये हो गया। और दूसरी बात क्या है, ये तो मैंने बता दिया आपको। अब देखिए नेक्स्ट बात करते हैं, जो ब्रेंट क्रूड है, मैंने आपको बताया था ब्रेंट क्रूड क्या था, शुरू में ही बताया था। जो ब्रेंट क्रूड है वो 40 डॉलर पर बैरल जून से लेकर अक्टूबर के बीच में, यानी कि 2020 में जून से लेकर अक्टूबर के बीच में जो ब्रेंट क्रूड था वो 40 डॉलर पर बैरल के हिसाब से क्रूड ऑयल बेच रहा था। लेकिन नवंबर में, यानी कि नवंबर 2020 में उसने क्या किया कि साठ रुपये, साठ डॉलर पर बैरल के हिसाब से उसने बेचना शुरू कर दिया। चलिए मान लेते हैं, कोई इशू नहीं है, हम लोग मान लेते हैं कि हाँ उतने पे बेच रहा है। लेकिन भैया जब कम था क्रूड ऑयल की कीमत तब कौन सा हमारे यहाँ पेट्रोल डीजल फ्री में मिल रहा था, उस समय तो कम करना चाहिए था। तो सिचुएशन ये हो चुका, इसलिए यहाँ पे कीमतें बढ़ रही हैं। एक तरफ तो ये क्रूड ऑयल की कीमत बढ़ रही है, चलिए दूसरी बात यह है कि अब फैक्ट्री और ये सब काम करना शुरू कर दिया, डिमांड बढ़ने लगा, कोविड नाइन्टीन का पेंडेमिक धीरे धीरे खत्म हो रहा है। तो अब तीसरी कमी क्या है, तीसरी क्यों यहाँ पे इशू बढ़ रहा है, जैसे कि ये पेट्रोलियम में और क्रूड ऑयल में कीमत बढ़ रही है, वो है कंट्रोल्ड प्रोडक्शन। सऊदी अरबिया हर एक दिन समझ लीजिए कि एक मिलियन बैरल कम प्रोडक्शन कर रहा है, किसका, वन मिलियन बैरल कम, मतलब दस लाख बैरल डेली कम प्रोडक्शन कर रहा है क्रूड ऑयल का। तो सिंपल सी बात है, आर्टिफिशियली भी इसको क्रिएट किया जा रहा है सिचुएशन ऐसा ताकि फिर से उसी पेस में, उसी रेस में ये डीजल एंड पेट्रोल की कीमतें आ सके जैसा पहले चल रहा था। तो ये कुछ कॉजेज हैं जिससे कि प्राइसेस बढ़ रही हैं, लेकिन इंडिया में क्यों प्राइसेस बढ़ रही हैं ये मैंने आपको पहले बता दिया, और भी बात करेंगे आगे चलिए।
अब हम बात करते हैं कि इनका जो टैक्स यानी कि जो इतने टैक्सेस लग रहे हैं और जो हमारे यहाँ सिचुएशन देखने को मिल रहा है, इनका ऑटो फ्यूल्स पे क्या असर पड़ेगा। मतलब आपके आप भी बाइक रखे होंगे, ढेर सारे कार रखे, मतलब जो ये हम लोग हैं जिसका इस्तेमाल करते हैं, इन पे क्या असर पड़ेगा ऑटो फ्यूल्स वाले को। चलिए समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया, सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी को पेट्रोल पे बत्तीस यानी कि तैंतीस रुपये बढ़ा दिया। कब बढ़ाया था? लास्ट ईयर। लास्ट ईयर मतलब 2020 में। बत्तीस नहीं तैंतीस रुपये पर पर लीटर क्या कर दिया इन्होंने, सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी बढ़ा दिया था। कितने रुपए से? केवल उन्नीस रुपये था समझ लो, मतलब बीस रुपये से बढ़ा के इन्होंने बत्तीस रुपये कर दिया था पेट्रोल पे। और डीजल पे इन्होंने इकतीस रुपये से मतलब पंद्रह रुपये जो था उसको बढ़ा के इन्होंने बत्तीस रुपये कर दिया। यहाँ पे नीचे मैंने लिखा हुआ देख लीजिए। क्यों कर दिया था इन्होंने? इसलिए इन्होंने कर दिया था ताकि ये इकोनॉमिक एक्टिविटी को बूस्टअप कर सके। सॉरी, इकोनॉमिक एक्टिविटी हो नहीं रहा था और कोविड नाइन्टीन का पैंडेमिक था, तो भैया खर्चा वर्चा निकालने के लिए इन्होंने क्या चाहिए, रेवेन्यू चाहिए, और इसी के लिए इन्होंने क्या किया था, एक्साइज ड्यूटी को, मैंने बताया था एक्साइज ड्यूटी क्या होता है, उसने इन्होंने मतलब उन्होंने इसको बढ़ा दिया था। तो समझ सकते हैं कि सोलह रुपये जहाँ पे केवल उन्नीस रुपये था उससे बढ़ा के उन्होंने बत्तीस कर दिया, और जहाँ पे petrol डीजल का जो एक्साइज ड्यूटी पंद्रह रुपये था उसको बढ़ा के उन्होंने बत्तीस रुपये कर दिया, समझ लीजिए। तो ये टैक्सेस इन्होंने लगाया था। और साथ ही साथ में स्टेट वाले भी तो कम है नहीं भैया, हमारे यहाँ तो स्टेट माशाल्लाह उनका तो पूछिए मत, अलग ही सिनेरियो है, सिनेरियो है। तो स्टेट वाले भी पीछे कहाँ रहने वाले, इन्होंने बोला कि अच्छा हम भी बढ़ाएंगे, इन्होंने भी अपना एक अलग सेल टैक्स लगा दिया, ले बेटा जा, क्योंकि उस समय कम था ही था, मतलब सरकार ने भी लगाया टैक्स, इन्होंने भी लगाया टैक्स, दे धनाधन टैक्स लगा दिया इन्होंने, क्या होगा, सिनेरियो बदलेगा। दिल्ली गवर्नमेंट ने क्या किया कि दिल्ली गवर्नमेंट ने वैल्यू एडेड टैक्स पेट्रोल पर सत्ताईस रुपये से हटा के मतलब तीस रुपये कर दिया इन्होंने, और साथ ही साथ में सोलह परसेंट जो वैट था डीजल पे इसको उन्होंने बढ़ा के तीस परसेंट कर दिया, लेकिन बाद में बाद में जुलाई में उन्होंने कम करके सोलह परसेंट फिर कर दिया था, लेकिन सिनेरियो ये था, देख लीजिए। तो जब भैया सरकार यानी कि जब सेंट्रल गवर्नमेंट लगाएगा, स्टेट गवर्नमेंट लगाएगा, तो टैक्स ही टैक्स होगा। तो सिंपल सी बात है भैया, जो बीस रुपये लीटर मिलने वाला होगा वो साठ रुपये लीटर मिलेगा, है नहीं मिलेगा। अभी फिलहाल की मैं आपको बात कर रहा हूँ कि सेंट्रल यानी कि स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट जो टैक्सेस लगा रही है पेट्रोल पे, अगर उसके बेस प्राइस के मुकाबले देखा जाए तो वो एक सौ अस्सी परसेंट है। मतलब जो जो दस रुपये में मिलने वाला हो, मिलने वाला होगा पेट्रोल, वो आपको पता है कितने में मिलेगा। अब उसका निकाल लीजिए कि एक सौ अस्सी परसेंट कितना होगा, दस रुपये के एक सौ अस्सी परसेंट कितना होगा आपको पता चल जाएगा कि कितना रुपये होगा लीटर। तो समझ लीजिए कि यही रेट है, समझ लीजिए आज सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के जितने भी टैक्स जोड़ लीजिए डीजल पेट्रोल पे, पेट्रोल की बात कर रहा हूँ तो एक सौ अस्सी परसेंट, और डीजल की बात करिए तो एक सौ इकतालीस परसेंट है, समझ लीजिए टैक्स। तो क्यों नहीं बढ़ेगा डीजल एंड पेट्रोल की कीमत? और ये जो रो रहे हैं मगरमच्छ के आंसू, बोलते हैं कि भैया पिछली गवर्नमेंट की गलती है, तो हमें कोई आके बता दे कि कैसे पिछली गवर्नमेंट की गलती है। तो चीज़ें ये कुछ ऐसी हैं, सिनेरियो कुछ ऐसा है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब हम आपको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो चीज़ भी इसमें हो रहा है उसमें सबसे जो ज़्यादा फ़ायदा है वो किसको ज़्यादा फ़ायदा है। मतलब क्रूड ऑयल की प्राइसेस कम हो रही हैं तो सरकार को फ़ायदा, ज़्यादा हो रहा है तो सरकार को कम फ़ायदा है, समझ लीजिए। तो हमेशा वो चाहेगा कि कम ही रहे क्योंकि उसको ज़्यादा फ़ायदा होगा, सिंपल सी बात है। अब देखिए मैं एक बात बता रहा हूँ, मैंने आपको बताया कि जब क्रूड ऑयल की जहाँ से क्रूड ऑयल की प्रोडक्शन होती है तो वो लोग ऐसा है कि वहाँ पे डेली यानी कि डेली बेसिस पे वहाँ पे रेट होता है ना, वो रिवाइज होता है। लेकिन इस केस में कोविड नाइन्टीन के पेंडेमिक के केस में इन्होंने बत्तीस यानी कि बिरासी दिन यानी कि एटी टू डेज तक इन्होंने रिवाइज नहीं किया। मतलब अगर आज इन्होंने दस रुपये मान लीजिए कि दस डॉलर पर बैरल अगर वहाँ पे क्रूड ऑयल है तो उसने उन्होंने बिरासी दिन तक कोई चेंजेस नहीं किया, वैसे वैसा ही रखा। लेकिन इंडिया में आपने देखा होगा कि कितने महंगे कोविड नाइन्टीन के समय में भी डीजल पेट्रोल बिक रहे थे, और अभी भी देख लीजिए। ऐसा इसलिए था क्योंकि सरकार को सबसे ज़्यादा फायदा हो रहा था, उसने heavy excise duty, sale taxes state वाले भी कम नहीं थे, सब लगा कर रखे थे। और आज सिचुएशन ऐसा है कि एक सौ अस्सी परसेंट पेट्रोल पे और एक सौ इकतालीस परसेंट डीजल पे टैक्सेस है बेस प्राइस पे। इसीलिए दोस्तों इतने महंगे पेट्रोल और डीजल हो रहे हैं। ये सारे सरकार की गलती है, किसी और की गलती नहीं है। लेकिन बाद में एग्जीक्यूटिव जितने भी ऑयल मेकिंग कंपनीज हैं उन्होंने बोला कि अगर हम लोग इतना मेंटेन करके नहीं रखते तो सिनेरियो बदल जाता है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज और जितने भी इकोनॉमिक कंडीशन है सबको सब कोलैप्स कर जाते हैं। वो तो अलग मैटर है, हम उस पर बाद में बात करेंगे, लेकिन ये सिनेरियो पहले ये समझ लीजिए। अब हम लोग बात कर रहे हैं, हम लोग चलिए बात करने वाले हैं अदर कंट्रीज़ के सिचुएशन के बारे में। बहुत हो गया अपने देश के बारे में बात, अब हम लोग बात करते हैं अदर कंट्रीज़ के बारे में, समझने की कोशिश करते हैं। देखिएगा, बहुत सारे ऐसे कंट्री हैं जहाँ पे कि कोविड नाइन्टीन के पहले वाला जो सिचुएशन था बस वहीं पे अभी इनकी प्राइसेस पहुँच रही है, अभी वहाँ पे पहुँचा भी नहीं है समझ लीजिए। लेकिन इंडिया में सिचुएशन क्या है, इंडिया में सिचुएशन ये है कि भैया record high prices since January due to the high state and central taxes. जनवरी से भी ज़्यादा टैक्स, जनवरी से भी नहीं, पिछले जनवरी से ज़्यादा क्या है अभी हमारे यहाँ टैक्सेस और अभी हमारे पेट्रोल डीजल के प्राइसेस है। एक तो जनवरी, एक तो कोविड नाइन्टीन में था ही था और इन्होंने अभी भी कर दिया, तो कहाँ फ़ायदा? ये कारण है समझ लीजिए अभी हमारे यहाँ महंगाई होने का। दिल्ली में भी समझ सकते हैं, दिल्ली में क्या है कि जो पिछले साल यानी कि जो इसी साल, इसी, इसी महीने का सिनेरियो अगर पिछले साल के मुकाबले देखा जाए तो उस समय तेरह परसेंट से यानी कि अभी का जो सिनेरियो है वो तेरह परसेंट ज़्यादा महंगा अभी हमें डीजल एंड पेट्रोल मिल रहा है पिछले साल के मुकाबले, जबकि पिछले साल इसी पिछले साल के पिछले साल इसी सिनेरियो में इसी समय इसी महीने में क्रूड ऑयल यानी कि जो ब्रेंट क्रूड ऑयल था वो चौदह परसेंट कम था। यानी कि आज अगर आज अगर बीस, बीस डॉलर पर बैरल है तो उस समय समझ लीजिए छः डॉलर पर बैरल था, उसके बावजूद भी अभी हमारे यहाँ तेरह परसेंट ज़्यादा महंगा डीजल एंड पेट्रोल मिल रहा है दिल्ली में। बताइए ये सिचुएशन है। अब हम लोग यूएस, चाइना और ब्राज़ील की बात कर लेना तो देख लीजिए थोड़ा यूएस में क्या कहानी है कि यूएस में जनवरी महीने में यानी कि इस जनवरी के मुकाबले पिछले जनवरी के लोग कंपेयर कर रहे हैं कितने सस्ते में चीज़ें मिल रही हैं। पिछले साल के मुकाबले अभी यूएस में साढ़े सात परसेंट कम रेट पे पेट्रोल डीजल मिल रहा है, चाइना में साढ़े पाँच परसेंट कम रेट पे पेट्रोल डीजल मिल रहा है और ब्राज़ील में बीस परसेंट यानी कि ट्वेंटी पॉइंट सिक्स परसेंट कम रेट पे डीजल एंड पेट्रोल बिक रहा है। और इंडिया में देख लीजिए, इसीलिए दोस्तों मैं बोल रहा हूँ कि भिखार भिखारी रहेगा। अब हम ये बात करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये तो हो गई महंगाई की, और डीजल एंड पेट्रोल की कीमत बढ़ेंगी तो भैया सबकी कीमत बढ़ेगी, ये तो आप समझ लीजिए। ट्रांसपोर्टेशन ही मेन कॉज है समझ लीजिए, अधिकांश तो ट्रांसपोर्टेशन के चलते ही रेट बढ़ते हैं, तो और भी चीज़ें बढ़ेंगी। लेकिन हमारे यहाँ जो बड़े बड़े एक्सपर्ट्स हैं, बहुत बड़े बड़े एक्सपर्ट समझ सकते हैं, इकोनॉमी के बहुत बड़े बड़े एक्सपर्ट हैं भी, सो कॉल्ड एक्सपर्ट्स हैं, उन्होंने बोला कि भैया जो ये, ये, ये इन्फ्लेशन हो रहा है इसको हम लोग क्या करेंगे, हम लोग फूड इन्फ्लेशन में डिक्लाइन कर देंगे, यानी कि हम फूड इन्फ्लेशन में कमी करके इसको काउंटर बैलेंस कर लेंगे। लेकिन बताइए जब आपके पॉकेट से ज़्यादा से ज़्यादा पैसा जाएगा पेट्रोल या डीजल के लिए तो फूड इन्फ्लेशन में कमी और फूड इन्फ्लेशन में ज़्यादा होना आपको पता ही नहीं चलेगा। तो चीज़ों को समझिए क्या गेम चल रहा है। मैंने आपको एक पूरा का पूरा ओवरव्यू देने की कोशिश किया, मैंने पूरा मेहनत किया था, तब मैं आपको यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहा हूँ। जिस किसी को पीडीएफ चाहिए तो मेरे से ले सकता है कॉन्टैक्ट करके। लेकिन हाँ, मेरे वीडियोस को और चैनल को जरूर लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.